हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर की, जो आपके रीट के एग्जाम में हमेशा ही पूछा जाता है। रीट में आपके EVS यानी कि पर्यावरण अध्ययन का ये बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, जिसका नाम है परिवार यानी कि फैमिली। देखिए, आप लोग रीट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा के देख लेना। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा के देखोगे, जितने भी मैं आपको चैप्टर करा रहा हूँ रीट के, वहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में हमेशा ही पूछे जा रहे हैं। और आपको पता है मैं सिर्फ वो चीज़ें कराता हूँ जो आपके पेपर में पूछी जाती है। इससे पहले EVS के कई सारे चैप्टर मैं कंप्लीट करा चुका हूं, आप लोग उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। मैंने EVS की सीडीपी की अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है, वहां पर आपको ये सभी चैप्टर मिल जाएंगे जो मैं अभी तक करा चुका हूं, जो आपके रीट के एग्जाम में पूछे जाएंगे। जो चैप्टर बचे हुए हैं उनको जल्दी ही मैं अपने यूट्यूब चैनल पर डाल दूंगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि बचे हुए चैप्टर आपको EVS के मिल जाए और आपका EVS का सिलेबस कंप्लीट हो जाए। बाकी सीडीपी के मैं सारे चैप्टर अपने यूट्यूब चैनल पर डाल चुका हूँ। जो भी चैप्टर आपको ढूंढना हो उस चैप्टर का नाम लिखकर साथ में मेरा नाम लिख दिया करो सचिन, आपको चैप्टर मिल जाएगा। सीडीपी मैं कंप्लीट करा चुका हूँ, EVS जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद मैं आपकी कराऊंगा हिंदी, मैथ्स और इंग्लिश को कराऊंगा ताकि आपका सिलेबस कंप्लीट हो सके। और देखिए, ये मेरे व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, इस पर अगर आप लोग चाहे तो मैसेज करके रीट के नोट्स ले सकते हैं। ये रीट के नोट्स मैंने इसलिए बनाए ताकि आप लोग रीट का एग्जाम पास कर सको, क्योंकि नोट्स के अंदर मैंने जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, चाहे आपके रीट के हो, टेट के हो, सी टेट के हो, सभी को डाला हुआ है प्रैक्टिस के लिए। तो अलग से कोई प्रैक्टिस सेट लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सब इनके अंदर आपको मिल जाएगा। उसके अलावा जो आरबीएससी किताब का कंटेंट है वो सब नोट्स के अंदर डाला हुआ है। उसके साथ साथ मैंने एनसीईआरटी किताब का कंटेंट भी इन नोट्स के अंदर डाला हुआ है। और जो आपका सिलेबस दिया हुआ है, जो रीट का आपका सिलेबस है, और मैं आपको हमेशा एक ही बात बताता हूँ, सिलेबस के अंदर जो चैप्टर दिए हुए हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है, इधर उधर की चीज़ें कुछ नहीं पढ़नी, क्योंकि पूरा पेपर ही आपका सिलेबस में से आएगा जो आपके रीट के अंदर दिया हुआ है। तो सिलेबस के अंदर जो जो चैप्टर है वो मोस्टली आपको नोट्स के अंदर मिल जाएंगे, तो इनको आप ले सकते हो और अपने एग्जाम को पास कर सकते हो। चलिए बात करते हैं अब महत्वपूर्ण चैप्टर की, परिवार यानी फैमिली की। वीडियो के एंड में मैंने कुछ क्वेश्चन भी लिए हुए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके रीट के एग्जाम में पूछे भी गए हैं, फिर उनको प्रैक्टिस कराएंगे। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आप लोग, ताकि ये महत्वपूर्ण चैप्टर आपको जल्दी यूट्यूब चैनल पर मिल जाए जो बच गई है। देखिए, आप लोग सभी जानते होंगे फैमिली यानी परिवार के बारे में। हमें वो चीज़ें पॉइंट निकालने हैं इसमें से जो हमारे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। जैसे कि परिवार सभी जगह होता है और समाज की पहली इकाई होता है। अब एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि जो समाज होता है उसकी फर्स्ट यूनिट किसको कहा जाता है, समाज की पहली इकाई किसको कहा जाता है। तो समाज की पहली इकाई कहा जाता है परिवार को, क्योंकि बच्चा जो भी चीज़ सीखता है सबसे पहले अपने परिवार से सीखता है। तो समाजीकरण की सबसे पहली यूनिट क्या होगी, परिवार होगी, जिसमें हमारे मम्मी पापा बहन भाई ये सब होंगे। समझ गए, पहला पॉइंट निकल गया इसमें से। आगे देखते हैं, जब बालक का जन्म होता है तो उस समय ना तो वह सामाजिक प्राणी होता है और ना ही असामाजिक प्राणी होता है, वह केवल मनोशारीरिक प्राणी होता है। ठीक, ये होगी परिवार के बारे में थोड़ी सी बातें। अब बात करते हैं परिवार की विशेषताएं। एक नंबर का क्वेश्चन परिवार की विशेषताओं से भी पूछा गया है और कई बार देखने को मिला है। तो भाई परिवार की विशेषताएं क्या होती है? कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जिनको आप लोग कहोगे कि यार ये तो मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो मुझे आता है, लेकिन हमें वही चीज़ें पढ़नी है जो हमारे सिलेबस में दी हुई है, इसलिए आपको कोई चीज़ छोड़नी नहीं है, चाहे आपको आती भी हो। तो भाई परिवार की विशेषताएं क्या होगी? शादी ब्याह करना ये परिवार की विशेषता है, प्रजनन, साझा निवास स्थान, परस्पर आर्थिक बंधन और परिवार के सदस्यों में उत्तरदायित्व की भावना होती है। ये सभी क्या होते हैं? परिवार की विशेषता होती है। और यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। उसके बाद बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट की, जो इस चैप्टर की पूरी जान है, वो क्या है कि जो परिवार के टाइप्स है, परिवार के प्रकार है। देखिए दो तरीके के परिवार आपके होते हैं मेन, एक होता है आपकी न्यूक्लियर फैमिली, दूसरी होती है आपकी जॉइंट फैमिली, एकल परिवार और संयुक्त परिवार। यहाँ लगा लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। ठीक, और मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, ये जो चीजें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, जो परिवार के बारे में, किसी भी चीज को आप लोग रटना मत, देख लेना। आप लोग जो पढ़ रहे हो परिवार के बारे में, जो आप लोग वीडियो देख रहे हो, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपकी फैमिली किस टाइप की है, एकल की है, संयुक्त की है, तो किस टाइप की है वो आपको बतानी है। अगर आपने समझ के चीज़ें करी ना तो आप पेपर तक नहीं भूल पाओगे। देखिए पहले बात कर लेते हैं न्यूक्लियर फैमिली की, यानी कि एकल परिवार की। वह परिवार जिसमें पति पत्नी और सिर्फ उनके अविवाहित बच्चे होते हैं, बाकी कोई और भी सदस्य शामिल नहीं होता, सिर्फ मम्मी पापा रहेंगे और उनके बच्चे रहेंगे जिनकी शादी नहीं हुई, ये होता है आपका एकल परिवार। और एकल परिवार पारिवारिक पारिवारिक व्यवस्था का सबसे छोटा रूप होता है एकल परिवार, समझ गए। सिर्फ मम्मी पापा और उनके बच्चे जिनकी शादी नहीं हुई, ये होते हैं आपका एकल परिवार। अब देखिए क्वेश्चन आपके यहां से पूछा जाता है कि जो एकल परिवार के अलग-अलग रूप है, ये पढ़ना आप लोगों के लिए जरूरी है, क्योंकि सीटेट और यूपीटेट के अंदर इतनी डिटेल में नहीं आता, लेकिन रीट में आता है आपका। क्यों? क्योंकि सिलेबस में दिया हुआ है। देखिए अब देखते हैं एकल परिवार के रूप कौन-कौन से हैं। पहला है मूल एकल परिवार, वह परिवार जिसमें पति पत्नी बच्चों के साथ या बच्चों के बिना हो। मूल एकल परिवार में क्या होता है, पति पत्नी का होना जरूरी है, चाहे उनके बच्चे हो या ना हो, लेकिन पति पत्नी का होना जरूरी है। ये आपका मूल एकल परिवार। अब जितने भी मैं परिवार के टाइप्स आपको बताता जा रहा हूँ ना, उनको समझते जाना और देखते जाना आपकी फैमिली में, आपकी रिश्तेदारी में, जान पहचान में कौन कौन से परिवार है जो आपको देखने को मिल जाएंगे। तो बहुत आप लोगों की जान पहचान में ऐसे बहुत से होंगे जो सिर्फ पति पत्नी रहते हैं या जिनके साथ उनके बच्चे रहते हैं या बच्चे भी नहीं रहते, ठीक। तो वो होते हैं आपके मूल एकल परिवार। दूसरा परिवार देखते हैं, सीटेट यूपीटेट में सिलेबस में होने के बावजूद भी इतनी चीज़ें डिटेल में अंदर से नहीं आती जितनी रीट में पूछी जाती है, इसलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ, ठीक।
दूसरा परिवार है एकल परिवार के टाइप्स का, अनुपूरित एकल परिवार। वह परिवार जिसमें मम्मी पापा तो रहेंगे ही और उनके जो अविवाहित बच्चे हैं जिनके अभी तक शादी नहीं हुई, उनके साथ साथ कोई और मेंबर भी देखने को मिल जाए। जैसे कोई मान लीजिए तलाकशुदा हो या कोई विधुर हो, विधुर मतलब जिसकी पत्नी मर गई हो, विधवा जिसका पति मर गया हो, संबंधी रहते हो, मतलब ऐसा परिवार आपने देखने को मिलेगा कि मम्मी, उनके मम्मी पापा रहते हैं, अविवाहित बच्चे रहते हैं, और मान लीजिए किसी का आदमी है, उसकी सिस्टर की क्या हुआ, वो तलाकशुदा हो गई, ठीक है, या विधवा हो गई, तो अपने भाई के पास आ जाती है रहने के लिए। आपने देखा होगा बहुत से परिवार ऐसे होते हैं, ठीक, या कोई आदमी भी ऐसा होता है पति को पत्नी के मरने के बाद अपने भाई के साथ रहना शुरू कर देता है। तो ये क्या हो गया, अनुपूरित एकल परिवार। अगला देखते हैं, अगला आपका उपमूल परिवार। वह परिवार जिसमें कोई विधवा या विधुर अपने अविवाहित बच्चों या सगे भाई बहनों के साथ रहते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत जगह ऐसे देखने को मिलता है, मान लीजिए कोई लड़की है या मान लीजिए कोई लड़का भी है, और लड़की की शादी के बाद जैसे ब-, उसके बच्चे हो गए और बच्चों के बाद मान लीजिए उसका हस्बैंड एक्सपायर हो गया, तो क्या काम करती है, अपने मायके में आ जाती है, अपने बहन भाइयों के साथ रहना वो शुरू कर देती है, ठीक है, चाहे इसमें लड़की हो चाहे लड़का हो, जब अपने बहन भाइयों के साथ रहना शुरू कर देता है, लेकिन कंडीशन है वो विधवा या विधुर होना चाहिए। ये होता है उपमूल परिवार। अब इनको कनेक्ट करते जाना, जो जो आपके रिश्तेदारी में जान पहचान में ऐसे परिवार देखने को मिलते हैं, ताकि आप चीज़ें इनको रट नहीं पाओ, समझ पाओ। अगला है अनुपूरित मूल परिवार। वह परिवार जिसमें कोई विधवा अपने अविवाहित बच्चों के साथ अपनी विधवा साथ, सास के साथ रहे। पिछले ऊपर वाले में मैंने क्या बताया, कोई विधवा होगी तो वो अपने बच्चों को लेकर अपने भाइयों के पास आना, रहना शुरू कर देगी। यहाँ पर वो अपने मायके में नहीं आती, वो अपने ससुराल में रहती है और अपनी विधवा सास के साथ रहती है, यानी उसके जो ससुर है वो भी एक्सपायर हो चुके होते हैं, तो इसलिए वो विधवा साथ, सास के साथ रहना शुरू करती है। अनुपूरित मूल परिवार के साथ साथ आपके एकल परिवार के सभी टाइप्स आपके कंप्लीट हो गए। अब देखिए क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं जो परिवार के जो दोष होते हैं, चाहे आप लोगों का एकल परिवार हो चाहे आपका संयुक्त परिवार हो, उसके दोष से संबंधित क्वेश्चन आंसर आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। और आप लोगों से मेरा एक क्वेश्चन ये भी है, आपको बताना है एकल परिवार अच्छा रहता है संयुक्त परिवार अच्छा रहता है। वीडियो के एंड में फिर मैं अभी आपको बताऊंगा मेरे ख्याल से कौन सा परिवार अच्छा है। देखिए एकल परिवार के पहले दोष देख लेते हैं। एकल परिवार में मैंने क्या बताया था, सिर्फ पति पत्नी और सिर्फ उनके बच्चे जिनके भी शादी नहीं हुई, ये होते हैं एकल परिवार। एकल परिवार में नवविवाहित दंपत्ति को किसी बुजुर्ग का सहारा नहीं होता, उन्हें सलाह देने के लिए भी कोई अनुभवी व्यक्ति उपलब्ध नहीं होता। सबसे मेन कमी तो यही होती है कि घर के अंदर बड़े बुजुर्ग नहीं होते जो उन्हें सलाह दे सके, जो उन्हें रास्ता दिखा सके, कोई चीज़ बता सके, ठीक। एकल परिवार में ज़्यादातर बच्चे अकेले रहते हैं, वे माता-पिता के अलावा अन्य पारिवारिक संबंधों के महत्व को नहीं जान पाते एवं दादा-दादी के लाड प्यार से भी वंचित रह जाते हैं। ये होता है एकल परिवार का नुकसान। अभी तो नुकसान देखते जाइए, उसके बाद देखेंगे। अगला है, जब माता-पिता दोनों ही कामकाजी हो, यानी दोनों ही जॉब पर जाते हो या बिजनेस करते हो, तो बच्चों की देखभाल के लिए कोई नहीं रहता। बुजुर्गों का अभाव होना और दूसरा ये वाला पॉइंट, ये सबसे मुझे दो बड़े मेजर जो गलतियां लगती है, दोष लगती है एकल परिवार के अंदर।
माता पिता अपने काम पर चले जाते हैं, उसके बाद देखभाल के लिए किसी नौकर या नौकरानी को रख लेते हैं और उस तरीके से उसका पालन पोषण नहीं हो पाता जिस तरीके से होना चाहिए, ठीक है। तो दूसरी कमी ये मुझे सबसे ज़्यादा लगती है। बुरे समय में परिवार को कोई आर्थिक व भावनात्मक सहारा नहीं मिल पाता, ये एकल परिवार की एक और दोष है। भाई मान लीजिए कोई आर्थिक परेशानी आ गई, पैसों का नुकसान हो गया, लॉस हो गया, या कोई भावनात्मक रूप से कोई ऐसी बात हो गई, वो किससे शेयर करेगा? एकल परिवार में किसी से शेयर नहीं कर सकता, ठीक। तो ये हो गए आपके एकल परिवार के दोष। अब एकल परिवार की तरह बात करेंगे संयुक्त परिवार के बारे में। वह परिवार जिसमें तीन पीढ़ियों के सदस्य जैसे पति पत्नी और उनके अविवाहित बच्चे। देखिए पति पत्नी और ए, उनके अविवाहित बच्चे, ये था एकल परिवार। अब इनके अलावा कोई भी मेंबर जुड़ जाए, चाहे चाचा चाची हो, ताऊ ताई हो, दादा दादी हो, अगर ये मेंबर जुड़ जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका संयुक्त परिवार। यानी मम्मी पापा और उनके बच्चों के अलावा कोई भी मेंबर का जुड़ना जरूरी है, चाहे चाचा चाची, ताऊ ताई, दादा दादी, कोई भी हो सकता है, तो हो जाएगी आपकी ज्वाइंट फैमिली यानी कि संयुक्त परिवार। अब जैसा आपने एकल परिवार के टाइप्स पढ़े हैं उसी तरीके से पढ़िए आप लोग अब संयुक्त परिवार के टाइप्स यानी इसके प्रकार। देखिए पहला है आपका, इनको ध्यान से पढ़ते जाना क्योंकि क्वेश्चन आपके रीट के एग्जाम में यही से पूछे जाते हैं, ठीक। चाहे आप लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी उठाना और वीडियो के एंड में अभी मैं क्वेश्चन कराऊंगा, आप लोगों के डाउट क्लियर हो जाएंगे। पहला प्रकार है वंश परंपरागत संयुक्त परिवार। इस परिवार में माता पिता का विवाहित पुत्र के साथ रहना या कभी-कभी माता का अपनी विवाहित पुत्री के साथ रहना, ये होता है वंश परंपरागत संयुक्त परिवार। देखिए ये तो बहुत कॉमन सी बात है कि जो माता पिता होगा उसके साथ मान लीजिए उसका पुत्र रहता है, तो ये तो हर घर के अंदर मोस्टली देखने को मिल जाता है। लेकिन ये बहुत ही रेयर चांस होता है कि मान लीजिए किसी की लड़की शादी करके आई और अपनी मम्मी को भी साथ में लेकर आ जाती है, वहीं पर जहाँ उसकी शादी होती है, तो अपनी माता का अपनी विवाहित पुत्री के साथ भी रहना, ये भी आपका वंश परंपरागत संयुक्त परिवार का प्रकार है, ठीक है। और ये वाली चीज़ तो कंडीशन हर जगह देखने को मिल जाती है, माता पिता का विवाहित पुत्र के साथ रहना, ठीक। आगे देखते हैं, अगला है आपका शाखीय संयुक्त परिवार। शाखीय संयुक्त परिवार में दो से अधिक विवाहित युगल रहते हैं और उनमें आपस में सहोदर संबंध होते हैं, जैसे दो भाइयों का परिवार, ऐसे भी आपकी जान पहचान में बहुत होते होंगे जो दो भाई एक साथ रहते हैं, ठीक। ये हो जाएगा आपका शाखीय संयुक्त परिवार। दो युगल का होना, विवाहित युगल का होना जरूरी है। आगे बात करते हैं, अगला आ गया आपका वंश परंपरागत शाखीय संयुक्त परिवार। इस परिवार के संयुक्त परिवार में तीन या अधिक युगल वंश परंपरागत रूप और शाखीय रूप से परस्पर संबंध होते हैं। जैसे मम्मी पापा तो रहेंगे, माता पिता तो रहेंगे, और उसके दो या दो से अधिक विवाहित बे-, बेटे रहेंगे और उनके अविवाहित बच्चे होंगे। मतलब बच्चे होंगे, फिर उनके माता पिता होंगे, फिर उनके दादा दादी होंगे। तो ये कंडीशन भी आपको कई सारे परिवार में देखने को मिलेगी, आपके घर में भी ऐसी चीज़ होगी। इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको रटना नहीं है, जो जो परिवार के टाइप्स आपको बताता जा रहा हूँ उनको जोड़ देना, यार वो तो उस अंकल से मिल रहा है, ये हमारे उस रिश्तेदार से मिल रहा है, आप लोग भूलोगे नहीं कभी भी, ठीक। अगला देखिए, अगला टाइप है इसका अनुपूरित शाखीय संयुक्त परिवार। इस परिवार के शाखीय संयुक्त परिवार में अविवाहित, तलाकशुदा और विधवा या विधुर संबंधी भी साथ में होते हैं, ठीक। इनका किसी एक भी मेंबर को जुड़ जाएगा तो हो जाएगा आपका अनुपूरक शाकीय संयुक्त परिवार। देखिए फ्रेंड्स, अब बता दिए मैंने संयुक्त परिवार के आपके प्रकार। अब बात करेंगे संयुक्त परिवार की समस्याएं। जैसे एकल परिवार की समस्या है तो संयुक्त परिवार की भी समस्याएं होती है। कैसे? इसमें गोपनीय स्थान का अभाव रहता है। कोई बात ऐसी होती है आप हर किसी से शेयर नहीं कर सकते, कोई चीज़ ऐसी हो जाती है हर किसी को नहीं बताई जा सकती, तो इसमें गोपनीय स्थान का अभाव देखने को मिलता है संयुक्त परिवार में, कोई चीज़ छिपी नहीं सकती। दूसरा, इसमें कभी-कभी महिलाओं को कम सम्मान दिया जाता है। देखिए मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जो चीज़ें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना उसी के अकॉर्डिंग पढ़ना, अपनी तरफ से अपना विचार मत देना कोई भी, क्योंकि अगर आप लोग अपना विचार दोगे ना, नहीं सर हमारे परिवार में तो ऐसा है, हमने रिश्तेदारी में देखा है वह सभी महिलाओं को पूरा सम्मान मिलता है। मैं आपको चीज़ें वो पढ़ा रहा हूँ जो आपको बुक में गिवन है, जो बुक में दी हुई है और जिसके अकॉर्डिंग पेपर में आपके क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप लोग अपने विचार मत देखना, जो चीज़ें आपको करा रहा हूँ उनको देखना, ठीक, क्योंकि मैं आपको वो चीज़ें पढ़ा रहा हूँ जिसकी संभावना सबसे ज़्यादा होती है। अक्सर परिवार के सदस्यों के बीच संपत्ति को लेकर या किसी और बात को लेकर झगड़ा होता रहता है। ये भी संयुक्त परिवार के अंदर देखने को मिलती है। भाई भाइयों में लड़ाई हो जाती है, बंटवारा हो जाता है, तो ये भी संयुक्त परिवार की एक समस्या है। आगे देखते हैं, कुछ महिलाओं को घर का सारा काम करना पड़ता है और उनको अपना व्यक्तित्व निखारने के लिए बहुत कम समय या अवसर मिलता है। अब मान लीजिए कोई महिला ऐसी है जिसकी शादी हो गई और वो जॉब करना चाहती है, पढ़ना चाहती है, लेकिन संयुक्त परिवार में ऐसी कंडीशन बन जाती है, इतना काम देखने को मिल जाता है या ऐसे विचार देखने को मिल जाते हैं, वो पढ़ नहीं पाती। उसका किसी और चीज़ में रुचि होती है, कुछ बनना चाहती है, किसी चीज़ में इंटरेस्ट होता है, उसको नहीं कर पाती कि नहीं मेरी फैमिली अलाउड नहीं करेगी, ठीक। तो ये भी क्या होती है, संयुक्त परिवार की समस्या होती है। आगे देखते हैं कुछ और समस्या के बारे में। संयुक्त परिवार में व्यक्तित्व के विकास के लिए स्वतंत्र अवसर का अभाव रहता है। मान लीजिए आपको कोई चीज़ बनना है, आपको कुछ कि मान लीजिए यार मुझको अपना किसी चीज़ का बिजनेस करना है, तो मान लीजिए पापा ने आपके सलाह दे दी, ताऊ ने मना कर दी, अरे नहीं इसके अंदर तो लॉस हो जाएगा, बेकार है। तो यहाँ पर आपको अपने व्यक्तित्व विकास के स्वतंत्र अवसर नहीं मिल पाएंगे, क्योंकि हर किसी की सलाह आपको सुननी पड़ेगी, माननी भी पड़ेगी। आगे देखते हैं नुकसान। इसमें आवश्यकता पूरी होते रहने के कारण अधिकांश परिवार के सदस्य आलसी हो जाते हैं। ये भी देखने को मिल जाता है कि यार चल उसने वो तो कमाई कर ही रहा है, मेरा थोड़ा बहुत भी होगा तो मैं एडजस्ट कर लूँगा, वो काम कर देगा मैं कम कर लूँगा, ठीक। और इसमें कठोर नियंत्रण होते हैं। ये संयुक्त परिवार की आपकी क्या है, दोष है। एकल परिवार के दोष बता दिए मैंने आपको, संयुक्त परिवार के दोष बता दिए। और देखिए मेरे ख्याल से मैं तो लास्ट में बताऊंगा, पहले आप बताइए एकल परिवार सही होता है या संयुक्त परिवार सही होता है। मैंने आपको दोष भी बता दिए और इनकी महत्वपूर्ण बातें भी बता दी। अब बात करते हैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर की, जो आपके रीट के एग्जाम में भी पूछे गए और दूसरे एग्जाम में भी पूछे गए हैं। देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना और फिर आप लोग आंसर देना, चाहे तो वीडियो को एक बार आप शुरू से देख सकते हो ताकि आंसर आप इजीली दे पाओ।
इसमें पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा एकाकी परिवार की विशेषता है। यहाँ पर बात हो रही है एकल परिवार की, न्यूक्लियर फैमिली की। उसमें कौन होता है, मैंने क्या बताया था, सिर्फ मम्मी पापा और उनके अविवाहित बच्चे। देखिए ऑप्शन क्या होगा, कम लोगों का होना, बिल्कुल सही भाई, कम लोग होते हैं एकल परिवार के अंदर। पराये माता पिता और उनके बच्चों का होना, ये भी सही बात है, तो दोनों ही ऑप्शन सही है, आंसर आपका सी सही हो जाएगा। दादा दादी, चाचा चाची, ताऊ ताई और उनके बच्चों का होना, अगर ये कोई मेंबर और जुड़ जाता है तो फिर वो एकल परिवार नहीं, फिर वो संयुक्त परिवार बन जाएगा। तो आंसर इसका आपका थर्ड सही हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन पढ़ते हैं, दूसरा ऑप्शन देखिए, दूसरा ऑप्शन आपको दिया हुआ है कि संयुक्त परिवार में परिवार उसे कहेंगे जिसमें, मैंने क्या कहा था, मम्मी पापा और उनके बच्चों के अलावा कोई भी मेंबर जुड़ जाए, ठीक। तो परिवार की तीन पीढ़ियां साथ रहती है, ऊपर ही मैंने आपको बताया तीन पीढ़ियों का समावेशन एक साथ रहता है संयुक्त परिवार के अंदर, तो पहला पॉइंट आपका सही है। उसके अलावा माता पिता, दादा दादी एवं अविवाहित बच्चे साथ रहते हैं, ये भी बिल्कुल दूसरा पॉइंट सही है, ठीक। दादा दादी के अलावा चाचा चाची, ताऊ ताई आ जाते हैं, तो ये संयुक्त परिवार की विशेषता होती है। तो आंसर क्या सही हो जाएगा, पहला और दूसरा दोनों ही आंसर सही हो जाएंगे, क्योंकि माता पिता और अविवाहित बच्चे ये किसका होता है, ये होता है आपका एकल परिवार का, ठीक। तो आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। देखिए सिंपल क्वेश्चन थे, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, इसका आंसर देने की कोशिश करिए कि वंश परंपरागत शाकीय संयुक्त परिवार, ये मैंने अभी बताया था वंश परंपरागत शाकीय संयुक्त परिवार कौन से होते हैं, तो ये होते हैं आपके, सीधा मैं आंसर बताऊंगा, आप लोग फिर खुद देखते रहना। तीन या अधिक युगल वंश परंपरागत रूप में शाकीय व परंपरागत रूप में व शाकीय रूप में परस्पर संबंधित होते हैं। मैंने क्या बताया था, मम्मी पापा और क्या हो गया, इनके बच्चे हो गए, ठीक है, और बच्चों के भी फिर बच्चे हो गए, एक सेकंड, और बच्चों के भी फिर बच्चे हो गए, तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका वंश परंपरागत शाकीय संयुक्त परिवार। आंसर आपका दूसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है कौन सी विशेषता परिवार की नहीं है, तो परिवार की विशेषताएं मैंने अभी आपको ऊपर बताई थी, देखते हैं कौन सी नहीं है। पहला, कम से कम दो भिन्न लिंग वाले वयस्क साथ रहते हैं, बिल्कुल सही है, अलग अलग जेंडर वाले साथ में रहते हैं और कम से कम दो का होना तो जरूरी है, जैसे मम्मी पापा हो गए, तो ये क्या होती है, विशेषता होती है, तो ये तो विशेषता हो गई। प्रत्येक सदस्य की आय भिन्न जमा होती है, बिल्कुल नहीं, परिवार के अंदर कोई भी सदस्य होता है उसकी आय को एक साथ जमा करते हैं, ठीक, तो अलग अलग जमा नहीं होती कि भाई तू अपना अलग ही जोड़ रहा है, ठीक है। तो दूसरा ऑप्शन आपका गलत है, क्वेश्चन में पूछा था नहीं है, तो आंसर आपका क्या सही हो जाएगा, आंसर आपका यही सही हो जाएगा। वे समान आवास, भोजन और समान सामाजिक क्रिया का उपयोग करते हैं, ये परिवार की विशेषता होती है। सुरक्षा एवं बच्चों का साझा उत्तरदायित्व, ये भी परिवार की विशेषता होती है, ठीक, तो यही आंसर आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड, ये विशेषता नहीं होती। चलिए देखते हैं अब आपका अगला क्वेश्चन। देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, ऊपर मैंने आपको बताया था कि मानव समूह की सबसे छोटी इकाई क्या है, सबसे छोटी यूनिट क्या है मानव समूह की, या समाज की सबसे छोटी इकाई किसको कहा जाता है, तो सबसे छोटी इकाई कहा जाता है परिवार को कहा जाता है। आंसर आपका पहला सी हो जाएगा।
देखो फ्रेंड्स, परिवार से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट थे उनको मैंने डिटेल में आपको बता दिया। प्रैक्टिस के लिए आपको क्वेश्चन आंसर भी करा दिए, परिवार का चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। इस तरीके से जैसे सीडीपी कंप्लीट करी थी, EVS को भी हम लोग जल्दी ही कंप्लीट कराएंगे ताकि आपके सिलेबस को जल्दी कंप्लीट किया जा सके। वरना मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, इस पर आपको अपने सभी सब्जेक्ट के नोट्स मिल जाएंगे। इस पर मैसेज करके आप लोग अपने रीट के नोट्स को ले लेना, ठीक। उसके अलावा दूसरे चैप्टर में जल्दी मिलेंगे, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर तो बिना कहे आप लोग कर ही देते हो। तो जल्दी मिलेंगे दूसरे चैप्टर के साथ ताकि आपको इसको जल्दी ही कंप्लीट कराया सके, जा सके। और शाम को मैं लाइव भी आपके लिए क्लास लेता हूँ, उस लाइव क्लास में क्वेश्चन आंसर की सीरीज भी मैंने चला रखी है, उनको भी आप लोग देखा करो। डेली आठ बजे मैं लाइव क्लास भी लेता हूँ ताकि आपकी प्रैक्टिस भी होती रहे। कंटेंट तो मैं आपको करा ही रहा हूँ, ऐसे प्रैक्टिस भी उसके साथ साथ होती रहे। थैंक यू फ्रेंड्स, कल मिलते हैं किसी दूसरे चैप्टर के साथ, तब तक अपना पढ़ते रहिए। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.